नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं वह है यौगिक चिकित्सा। यौगिक चिकित्सा के अंतर्गत हम यौगिक चिकित्सा की अवधारणा, इसके अर्थ और परिभाषा के बारे में जानेंगे। इसके उपरांत हम इसके सिद्धांतों के बारे में जानेंगे। तो सर्वप्रथम हम इसकी अवधारणा के बारे में जानते हैं। प्रत्येक मनुष्य अपने स्वास्थ्य एवं दीर्घ जीवन के लिए सतत प्रयत्नशील रहता है। स्वस्थ जीवन के रहस्य को जानने का उपाय ही चिकित्सा विज्ञान है। भौतिकवादी दृष्टिकोण में मनुष्य मात्र को प्रकृति एवं प्राकृतिक जीवन शैली से दूर कर दिया है। वर्तमान समय में मनुष्य अनेक रोग व कष्टों से ग्रस्त है, जिसमें से अधिकांश का कारण तनाव है। इन तनावजन्य व्याधियों में हृदय रोग, मस्तिष्क रोग, मधुमेह, पेट एवं नाड़ी के रोग महत्वपूर्ण हैं। अत्यधिक कार्य, अप्राकृतिक खाद्य पदार्थों का सेवन, पर्यावरणीय प्रदूषण व मानसिक उद्वेग के कारण ही व्याधियाँ त्वरित गति से बढ़ रही है। कैंसर, हृदय रोग, एड्स, क्षय रोग, मधुमेह का प्रतिशत हमारा देश सहित संपूर्ण विश्व में बढ़ा है। इन रोगों का संपूर्ण उपचार बिना जीवन शैली बदलाव के आधुनिक चिकित्सा शास्त्र द्वारा संभव नहीं है। प्राचीन ग्रंथों में रोगोपचार की विभिन्न विधाएँ वर्णित है। आदि भौतिक, आधिदैविक एवं आध्यात्मिक रोगों की चिकित्सा औषध, तंत्र व मंत्र एवं योग के द्वारा करने का निर्देश किया गया है। आज संपूर्ण विश्व के लोग योग एवं उसके चिकित्सकीय उपयोग के विषय में जानने के इच्छुक हैं। आयुर्वेद एवं योग का प्रचार प्रसार संपूर्ण विश्व में त्वरित गति से हो रहा है। आयुर्वेद शास्त्र के अनुरूप ही यौगिक चिकित्सा का उद्देश्य स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा एवं रोगी व्यक्ति के रोग की निवृत्ति है। इसके उपरांत अब हम इसके अर्थ के बारे में जानेंगे। यौगिक चिकित्सा आयुर्वेदानुसार या क्रिया व्याधिहरणी स चिकित्सा निगद्धते, अर्थात विभिन्न क्रियाएं, संसाधन, उपाय जिनसे रोग का निराकरण होता है उन्हें चिकित्सा की संज्ञा दी गई है। यौगिक चिकित्सा से तात्पर्य योग विज्ञान द्वारा रोग निवारण करना है। आसन, प्राणायाम आदि समस्त यौगिक प्रक्रियाओं का उपयोग कर विभिन्न रोगों की चिकित्सा करना ही यौगिक चिकित्सा का उद्देश्य है।
इन समस्त प्रक्रियाओं का शरीर की सूक्ष्म से स्थूल क्रियाओं पर विशिष्ट प्रभाव पड़ता है। अब इसकी परिभाषा के बारे में हम जानेंगे। इसकी परिभाषा जो है, यौगिक संसाधनों का वह समूह जिसमें यम नियम, षटकर्म, आसन, प्राणायाम, ध्यान आदि सम्मिलित है, जिससे व्याधि की अवस्था से रोगी को स्वस्थ अवस्था में लाने हेतु सतत प्रयास किया जाता है, वह यौगिक चिकित्सा कहलाती है। अब हम इसके सिद्धांतों के बारे में जानेंगे। कुछ आधारभूत सिद्धांत। योग की आध्यात्मिक तथा स्वास्थ्योन्नक उपयोगिता स्वतः सिद्ध है। पिछले चिकित्सकीय अध्ययन व प्रयोग इस बात को बल प्रदान करते हैं कि योगाभ्यास द्वारा अनेक रोगों की सफल चिकित्सा की जा सकती है। कई अवस्थाओं में रोग की औषधीय चिकित्सा के साथ साथ योगाभ्यास व यौगिक क्रियाओं का प्रयोग एक पूरक व सह चिकित्सा की भूमिका निभाता है। स्वामी कुवलयानंद एवं डॉक्टर विनेकर के अनुसार यौगिक चिकित्सा को प्रमुख चार सिद्धांतों के आधार पर प्रयोग में लाया जा सकता है। ये चार प्रमुख योग चिकित्सा के सिद्धांत कुछ इस प्रकार है। जैसे प्रथम सिद्धांत यह है उचित मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास हेतु यम नियम का पालन। अब इसके अंतर्गत हम जानते हैं मनुष्य का मन शरीर को तथा शरीर मन को प्रभावित करता है। जब भी मनुष्य मन से अवसादित या हर्षोल्लासित स्थिति में होता है तो शरीर की मांसपेशियों की क्रिया क्षमता, हृदय दर, श्वसन दर, नब्ज दर, रक्त संचार, चयापचय आदि प्रभावित होते हैं। मनुष्य की नकारात्मक सोच जैसे क्रोध, ग्लानि, भय, अवसाद, उत्तेजना, उद्विग्नता आदि शरीर पर नकारात्मक प्रभाव डालकर मधुमेह, उच्च तथा निम्न रक्तचाप, गठिया, संधिवात, दमा या पाचन संबंधी व्याधियाँ आदि को उत्पन्न करती है। जबकि करुणा, दया, हिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, संतोष, तप इत्यादि के पालन से सकारात्मक सोच विकसित होती है, जिनके प्रभाव से शरीर पर रसायनवत प्रभाव पड़ता है तथा शरीर का तंत्रिका तंत्र, मांसपेशीय तंत्र व अंतःस्रावी ग्रंथि तंत्र समन्वय युक्त से कार्य करके शरीर को स्वस्थ अवस्था में रखने के लिए प्रेरित करते हैं। चूँकि योग में वर्णित यम जैसे कि अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य व अपरिग्रह तथा नियम जैसे शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय व ईश्वर प्रणिधान का पालन मनुष्य के उचित मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण को विकसित करता है, जिसके प्रभाव स्वरूप नकारात्मक भावनाओं से उत्पन्न अनुचित प्रभावों को प्रतिकारित करने में सहायता मिलती है तथा भविष्य में रोग की तीव्रता में वृद्धि को रोका जा सकता है। अतः योग चिकित्सक को चाहिए कि वह रोगी को परामर्श चिकित्सा के तौर पर यम नियम का अर्थ और महत्व समझाए तथा उसके पालन को प्रेरणा दे। यह प्रक्रिया रोग के निवारण व इसकी तीव्रता वृद्धि रोकने में सहायक सिद्ध होंगी। उदाहरण, उच्च रक्तचाप मानसिक आवेग जैसे क्रोध, भय, उत्तेजना, उद्विग्नता, हिंसा इत्यादि से उत्पन्न होता है तथा इनकी पुनः आवृत्तियों से रोग की तीव्रता में वृद्धि होती है। लेकिन यदि रोगी करुणा, दया, अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, संतोष, तप आदि से संयम एवं सकारात्मक सोच विकसित करता है तो उच्च रक्तचाप के नकारात्मक प्रभाव प्रतिकारित होंगे तथा रोग की तीव्रता में वृद्धि होगी। अंततः उच्च रक्तचाप को योग के विभिन्न संसाधनों से उपचारित करने से, करने में सहायता मिलेगी। इस प्रथम सिद्धांत का पालन मनोवैज्ञानिक व्याधियों जैसे मानसिक तनाव, अवसाद इत्यादि तथा मनोकायिक व्याधियाँ जैसे उच्च तथा निम्न रक्तचाप, कब्ज, आमाशयी अम्लता, अपच, दमा, संधिवात, गठिया इत्यादि के उपचार में अत्यंत आवश्यक है। इसके उपरांत अब हम दूसरे सिद्धांत के बारे में जानेंगे। दूसरा सिद्धांत क्या है? स्थूल रूप में शरीर में स्थित मल के निष्कासन हेतु षटकर्मों का समुचित उपयोग।
तो इसके अंतर्गत क्या बताया गया है? योग चिकित्सा के दूसरे सिद्धांत का कथन है कि जो व्याधियाँ मलों के संचय से व प्राण अवरोध से जनित होती है, उनके निराकरण हेतु योग चिकित्सक को चाहिए कि वह रोगी के स्थूल रूप में उपस्थित मल को उचित षटकर्मों के प्रयोग से शरीर से निष्कासित करवाए, जिससे कि प्राण संचार की अवरुद्धता दूर होकर प्राण संचार प्राकृतिक अवस्था में संचारित हो सके तथा योग संसाधनों से रोग के उपचार में अधिक समय ना लगे। षटकर्मों के प्रयोग से जब शरीर के अंग शुद्ध हो जाते हैं तो प्राणायाम की अवधि में शरीर के मलवायु के प्रभाव से अस्वस्थ अंगों से स्वस्थ अंगों की तरफ विस्तारित नहीं होते तथा दूसरी बीमारियां अनायास उत्पन्न नहीं होती। उदाहरणतः कब्ज को उपचारित करने के लिए बड़ी आंत या तो बस्ती के प्रयोग से या वारिसार धौती के प्रयोग से व गणेश क्रिया के प्रयोग से शुद्ध कर लेनी चाहिए, नहीं तो बड़ी आंत में स्थित मल आसनों के अभ्यास के समय बड़ी आंतों को हानि पहुंचा सकते हैं तथा प्राणायाम के समय यही मल बड़ी आंतों से दूषित वायु के रूप में रक्त द्वारा अन्य स्वस्थ अंगों में विस्तारित हो सकते हैं तथा कटिवेदना, संधिवात, गठिया इत्यादि रोग उत्पन्न कर सकता है। मल निष्कासन के पश्चात आसन, प्राणायाम आदि अभ्यासों से बड़ी आंत की सक्रियता को प्राकृत व स्वस्थ अवस्था में सरलता से पहुंचाया जा सकता है तथा इन अभ्यासों से उपचार की समयावधि भी अल्प हो जाएंगी। इसी प्रकार दमा व मधुमेह में शंख प्रक्षालन, वमन, वमन, अग्निसार, कपालभाति इत्यादि षटकर्मों के प्रयोग से कफ रूपी मलों को शरीर से निष्कासित किया जा सकता है। अब हम जानेंगे तीसरा सिद्धांत। इसमें क्या बताया गया है? तो स्नायुविक, मांसपेशीय, अंतःस्रावी ग्रंथियां को सक्रियता प्रदान करने सक्रियता प्रदान कर क्रियाशील बनाना।
तो देखते हैं इसके अंतर्गत क्या बताया गया है। योग चिकित्सा में यम नियम पालन व षटकर्मों के उचित प्रयोग से के पश्चात तीसरा जो महत्वपूर्ण पहलू यह उत्पन्न हो जाता है कि व्याधि से शरीर के जो अंग अनुचित रक्त संचार तथा अनियमित स्नायुविक संवेगों से निष्क्रिय हो गए थे, उन्हें आसन, प्राणायाम, मुद्रा, बंध तथा ध्यान की प्रक्रियाओं द्वारा उचित सक्रिय बनाया जा सके। उदाहरणार्थ, कब्ज के उपचार में विभिन्न आसन जैसे पवन मुक्तासन, हलासन, पश्चिमोत्तानासन, भुजंगासन, धनुरासन, अर्धमत्स्येंद्रासन इत्यादि के प्रयोग से कटी प्रदेश का आकुंचन व प्रसारण प्रक्रिया द्वारा रक्त संचार को तथा स्नायुविक प्रक्रिया को प्राकृत अवस्था में स्थापित करने का प्रयास किया जाता है। प्राणायाम के उपयोग जैसे सूर्य भेदन, भस्त्रिका, उज्जायी इत्यादि द्वारा बड़ी आंतों की ओर प्राण संचार को बढ़ाकर व जठराग्नि को प्रज्वलित कर कब्ज को नियंत्रित किया जाता है। ध्यान आदि प्रक्रियाओं द्वारा तनाव से उत्पन्न कारणों को शांत किया जाता है, जिससे कि भविष्य में इस रोग की वृद्धि को रोका जा सके तथा कब्ज की अवस्था को प्रतिकारित किया जा सके। इसी सिद्धांत के आधार पर अन्य व्याधियाँ जैसे मधुमेह, दमा, गठिया इत्यादि में आसन, मुद्रा, बंध व प्राणायाम का उपयोग किया जाता है। इसके उपरांत अब हम जानेंगे चौथा सिद्धांत। इस सिद्धांत में क्या बताया गया है? पथ्य अपथ्य आधारित निर्देश। के आधार पर आहार ग्रहण व आहार नियमावली का सिद्धांत। अब देखते हैं इसके अंतर्गत क्या बताया गया है कि यह सर्वविदित तथ्य है कि हर चिकित्सा पद्धति, चाहे वह आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति हो या एलोपैथिक चिकित्सा पद्धति या होम्योपैथिक, पथ्य अपथ्य के आधार पर आहार संबंधित निर्देशों के बिना संभव नहीं हो सकता।
तथा आहार नियमावली का पालन भी आवश्यक हो जाता है। उदाहरण, यदि कोई रोगी अपच ठीक करने के लिए गरिष्ठ भोजन जैसे भटूरे, पूरी, टिक्की, समोसा, पकोड़े इत्यादि, मैदायुक्त भोजन जैसे नूडल्स, बर्गर, पिज़्ज़ा इत्यादि का सेवन तथा सब्जियाँ जैसे फूल गोभी या सरसों का साग, अरबी, भिंडी जैसे सब्जियों का सेवन करता है तो ना तो अपच ठीक होंगी तथा व्याधियों की वृद्धि होकर अम्लता व कब्ज की भी शिकायत हो सकती है। इसी प्रकार यदि उच्च रक्तचाप का रोगी वसायुक्त भोजन जैसे मक्खन, तले पदार्थ, अत्यधिक नमकीन पदार्थ, मसालेदार पदार्थ को पथ्य मानकर उन्हें ग्रहण करता है तो उसके उच्च रक्तचाप में वृद्धि होगी तथा योग के संसाधनों द्वारा सकारात्मक प्रभाव नहीं के बराबर होगा। अतः आवश्यक हो जाता है कि योग चिकित्सक रोगी को रोग से संबंधित पथ्य अपथ्य आधारित आहार की जानकारी देकर उसका पालन कराए, तभी रोग का समुचित निराकरण हो सकेगा। पथ्य अपथ्य आहार के अतिरिक्त आहार नियमावली का पालन भी आवश्यक है। उदाहरणतः अमाशयी अम्लता, अपच, कब्ज इत्यादि से बचने के लिए सूर्य स्वर के चलायमान होने पर भोजन ग्रहण करना चाहिए। भोजन के पश्चात पाँच से दस मिनट के लिए बाई करवट लेटना चाहिए। रोगी को मिताहारी होना चाहिए। भोजन के पश्चात पानी ग्रहण नहीं करना चाहिए। भोजन के अंत में मधुर आहारीय रस वाले पदार्थ ग्रहण नहीं करने चाहिए। इसी प्रकार सर्दी जुकाम व दमा के रोग में भी कफ की वृद्धि रोकने हेतु भोजन के अंत में पानी तथा मधुर आहार ग्रहण नहीं करना चाहिए। योग चिकित्सा के द्वारा व चौथे सिद्धांत के पालन के आधार पर रोग की तीव्रता में 20 से आ, में 25 से 40 प्रतिशत तक की कमी लाई जा सकती है तथा योग के अन्य संसाधन भी अपना प्रभाव अधिक प्रतिशत में दिखा सकेंगे। अब हम योग चिकित्सा के क्षेत्र के बारे में जानेंगे। तो योग चिकित्सा के जो विभिन्न क्षेत्र है उसके बारे में योग चिकित्सक तथा योग विद्यार्थी को योग चिकित्सा के क्षेत्र में यह ज्ञान होना अति आवश्यक है कि योग चिकित्सा किस किस क्षेत्र में प्रयोग में लाई जा सकती है तथा किन क्षेत्रों में नहीं। ऐसी ऐसी कई ऐसी व्याधियाँ हैं जिनमें योग चिकित्सा प्रभावशाली ढंग से प्रयोग में लाकर रोगों का उन्मूलन व प्रबंधन संभव हो सकता है तथा कई ऐसी व्याधियाँ हैं जहाँ पर योग चिकित्सा या तो पंगु है या नितांत ही असंभव। योग चिकित्सा के लिए विभिन्न क्षेत्र है जो कुछ इस प्रकार है, जैसे उपयोगिता के आधार पर है कुछ और कुछ सीमितताओं के आधार पर है। जैसे दो मुख्य भागों में इसे बांट दिया जाए कि उपयोगिता के आधार पर और दूसरा है सीमितता के आधार पर। तो इनमें किन किन क्षेत्रों का वर्णन होगा? तो पहला जो है उसमें आ जाएगा शारीरिक क्रियात्मक व्याधियाँ, दूसरा जैसे मानसिक व्याधियाँ, तीसरा जो है मनोकायिक व्याधियाँ, चौथा जो आ जाएगा वह है शरीर विकृति संबंधी व्याधियाँ, और पांचवा पुनर्वसन संबंधी व्याधियाँ, और छठा ले लेंगे संक्रमण संबंधी व्याधियाँ, संक्रामक जो व्याधियाँ होती है। अब सीमितताओं के आधार पर हम किन व्याधियों का वर्णन कर पाएंगे? तो सीमितता के आधार पर हमारे पास पहली है वंशानुगत व्याधियाँ,
अब ऐसा पता है घुटने कितने बोलते हैं, जिसके जिसके घुटने जिसके घुटने बात करेंगे तो समझ लो पुराना। और भाई मेरे घुटने इतने
दूसरा है चोट दुर्घटना संबंधी व्याधियाँ,
कितने बोलते हैं,
तीसरा आपातकालीन संबंधी व्याधियाँ, और चौथा जो लेंगे शल्य चिकित्सा संबंधी व्याधियाँ। ठीक है, तो अब हम बारी बारी से हर चीज़, हर विषय के बारे में संक्षिप्त रूप में जानकारी प्राप्त करते हैं कि सबसे पहले उपयोगिता आधारित व्याधियों के बारे में। तो योग चिकित्सा का प्रभावशाली ढंग से एक जीवन पद्धति के तौर पर अनुसरण करते हुए हम कुछ उपयोगिता के आधारित व्याधियों को हम विस्तार से जानते हैं। तो पहली जो है हमारी शारीरिक क्रियात्मक व्याधियाँ।
तो जो व्याधियाँ शारीरिक क्रियाओं के विकार से उत्पन्न होती है, जैसे सर्दी, जुकाम, अपच, कब्ज, सिर दर्द, अम्लता इत्यादि में योग के विभिन्न संसाधन जैसे आसन, प्राणायाम, ध्यान आदि शारीरिक क्रियाओं को सामान्य एवं प्राकृतिक अवस्था में लाकर उपचार करती है। अतः योग चिकित्सा को इस क्षेत्र में प्रयोग में लाया जा सकता है। दूसरी जो है हमारी, यह है मानसिक व्याधियाँ। तो योग चिकित्सा को मन विकार से उत्पन्न व्याधियाँ जैसे कि मानसिक तनाव, अवसाद, ग्लानि, काम लोलुपता इत्यादि के प्रबंधन व उपचार में बड़े ही प्रभावशाली ढंग से प्रयोग में ला सकते हैं। इनके उपचार में यम नियम का पालन, आसन, प्राणायाम व ध्यान का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। इसके उपरांत है मनोकायिक व्याधियाँ। तो आधुनिक समाज में भौतिकवाद अत्यंत प्रभावी हो रहा है। भागदौड़ भरी ज़िंदगी व समय की कमी के कारण, विभिन्न प्रकार की महत्वाकांक्षाओं के कारण, अत्यधिक व्यस्त नौकरी प्रणालियों के कारण मनुष्य का जीवन तनावग्रस्त व खान पान अनियमित व अनुचित होकर शरीर व मन को प्रभावित कर रहा है, जिससे अनुचित जीवन शैली से उत्पन्न मनोकायिक रोग जनित हो जाते हैं, हो रहे हैं। अब इन सब के प्रबंधन व उपचार हेतु योग जीवन पद्धति व इसके संसाधन मनोकायिक रोगों के निराकरण हेतु एक अच्छा कदम है। अनुसंधानों से सिद्ध हुआ है कि योग के विभिन्न अभ्यास मनोकायिक रोगों जैसे कि मधुमेह, दमा, पाचन संबंधी रोग, हृदय रोग, गठिया, संधिवात इत्यादि के उपचार में अच्छा योगदान दे सकते हैं। इसीलिए योग चिकित्सा को मनोकायिक रोगों के उपचार हेतु योग के संसाधनों को उचित रूप में प्रयोग में लाया जाना चाहिए। अब इसके उपरांत है शरीर विकृति संबंधी व्याधियाँ। मनुष्य को अत्यधिक व्यस्तता, श्रम संबंधी कार्य ना करने के कारण, बैठे रहने की कार्यशैली अपनाने के कारण, कंप्यूटर के अधिक उपयोग आदि से विभिन्न प्रकार की शारीरिक विकृति संबंधी व्याधियों से ग्रस्त होना पड़ रहा है। अब इस वर्ग में ग्रीवा वेदना, कटी वेदना, चपटे पैर इत्यादि व्याधियाँ आती है। अब योग के आसन व प्राणायाम इन विकृतियों को उचित ढंग से ठीक करने में सहायक होते हैं। अतः योग चिकित्सक को इस तरह की व्याधियों के निराकरण हेतु योग चिकित्सा का उपयोग करना चाहिए। इसके उपरांत है पुनर्वसन संबंधी व्याधियाँ।
कई ऐसी संक्रामक व्याधियाँ होती है जिनके होने के कारण शरीर शिथिल, निष्क्रिय व कमज़ोर हो जाता है, जैसे मियादी बुखार, वायरल संबंधी बुखार, दस्त, हैजा, पीलिया, मलेरिया बुखार इत्यादि में संक्रमण रोकने के लिए एंटीबायोटिक्स तथा अन्य शक्तिशाली एलोपैथिक दवाइयाँ लेनी पड़ती है, जिसके कारण शरीर अत्यधिक कमज़ोर व अंग प्रत्यंग निष्क्रिय हो जाते हैं। अतः शरीर को पुनर्वासित तौर पर सक्रिय करने हेतु तथा विषाणु व कीटाणुओं के टॉक्सिन्स के निराकरण हेतु योग के संसाधनों को उचित रूप में अपनाकर शरीर को प्राकृतिक व स्वस्थ बनाया जा सकता है। अतः योग चिकित्सक को टाइफाइड, मलेरिया, हैजा, पीलिया इत्यादि से उत्पन्न कमजोरी व निष्क्रियता को दूर करने के लिए योग चिकित्सा प्रयोग में लाई जानी चाहिए। अब इसके उपरांत अब हम जानेंगे कुछ सीमितताओं आधारित क्षेत्रों के बारे में। तो सबसे पहले जब हम इसमें जाते हैं तो पड़ता है वंशानुगत व्याधियाँ। तो वह व्याधियाँ जो माता पिता के बीज से संतान को जीन्स घटक के रूप में स्थानांतरित होता है, ऐसी व्याधियों का योग चिकित्सा से प्रबंध संभव है, पूर्ण उपचार नहीं। जिस प्रकार संतान में स्थित माता पिता के स्वरूप को रचनात्मक तौर पर बदला नहीं जा सकता, उसी प्रकार रचनात्मक तौर पर अग्नाशय, हृदय, फेफड़े इत्यादि की रचना को भी नहीं बदला जा सकता। तथा बच्चों को वंशानुगत रोग जैसे मधुमेह, हृदय रोग, दमा इत्यादि से पीड़ित होना पड़ता है। इन व्याधियों का योग संसाधनों द्वारा नियंत्रण ही संभव है, संपूर्ण उपचार बिल्कुल नहीं। इसीलिए तो इसे सीमितता आधारित क्षेत्र कहा गया है। अब इसके उपरांत जब हम जानेंगे, दूसरा है चोट, दुर्घटना संबंधी व्याधियाँ हैं। इसमें हमने एक चीज़, एक विषय छोड़ दिया, इस पे हम जान लेते हैं पहले। जो उपयोगिता आधारित क्षेत्र है, इसमें है संक्रामक व्याधियों के पर। तो ऐसी व्याधियाँ जो विषाणु या कीटाणु आदि के संक्रमण से उत्पन्न होती है, जैसे हैजा, पीलिया, एड्स, मलेरिया इत्यादि जो बीमारियाँ हैं या व्याधियाँ हैं के उपचार में योग चिकित्सा कारगर नहीं हो सकती, क्योंकि संक्रामक जो संक्रमण की रोकथाम हेतु औषधि लेना आवश्यक हो जाता है। अतः संक्रमण संबंधी व्याधियों के उपचार हेतु योग चिकित्सा का प्रयोग नहीं लाया जा सकता। तो मेरे ख्याल से मुझे ये लगता है कि इसका स्थान यहाँ पर होना चाहिए, सीमितता आधारित, क्योंकि संक्रामक जो व्याधियाँ हैं ये सीमितता आधारित है, तो ये इसमें ही हम संलग्न कर लेंगे, सीमितता आधारित व्याधियों के क्षेत्र में संक्रामक व्याधियाँ। अब जानते हैं चोट दुर्घटना संबंधी व्याधियों के बारे में। तो मनुष्य को जो व्याधियाँ पेड़ से गिरने से या सड़क पर वाहन दुर्घटना से, खेलकूद की चोट इत्यादि से उत्पन्न होती है, जैसे हड्डी टूटना, मांस फटना, मांसपेशियाँ संतुलन व खिंचाव, रक्तस्राव, घाव इत्यादि की चिकित्सा योग द्वारा संभव नहीं है। इनके उपचार हेतु रोगी को हॉस्पिटल जाकर चिकित्सा योग द्वारा संभव नहीं है। इनके उपचार हेतु रोगी को हॉस्पिटल जाकर उपचारित होना होता है। इसके उपरांत अब हम जानेंगे आपातकालीन संबंधी व्याधियाँ। तो आपातकालीन तौर पर आ, ऐसी व्याधियाँ होती है जिनमें ना तो योग सिखाया जा सकता है, ना ही प्रभावी हो सकता है, तथा इस तरह के हालात में योग चिकित्सा काम में नहीं लाई जा सकती, जैसे हृदय के दौरे में, दमा के दौरे में, मिर्गी के दौरे में इत्यादि में योग चिकित्सा कार्यान्वित नहीं हो सकती। ऐसी आपातकालीन स्थिति में एलोपैथिक चिकित्सा का सहारा लेना पड़ता है। अब हम जानेंगे कि शल्य चिकित्सा संबंधी जो व्याधियाँ, तो शरीर की कई ऐसी व्याधियाँ हैं जिनके अंतर्गत बिना शल्य चिकित्सा के शरीर उपचारित नहीं हो सकता। ऐसी स्थिति में योग चिकित्सा कार्यान्वित नहीं हो सकती। उदाहरण जैसे कि स्पॉन्डिलाइटिस का दर्द हो गया, गर्भाशय की रसौली, प्रोस्टेट ग्रंथि का बढ़ना, गुर्दे की पथरी और पित्ताशय की पथरी और अर्श इत्यादि के रोग में यदि शल्य चिकित्सा आवश्यक हो जाए तो योग चिकित्सा त्याग कर एलोपैथी की शल्य चिकित्सा अपनानी चाहिए। तो ये एक सीमित और एक और विषय इसमें जो हम जोड़ेंगे कि अभावजन्य व्याधियाँ हो जाती है कुछ। अब अभावजन्य व्याधियाँ क्या होती है, इसमें हम जानते हैं कि कई ऐसी व्याधियाँ हैं जो विभिन्न आहार घटक द्रव्यों की कमी से होती है, जैसे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी से बेरी बेरी हो जाता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग, विटामिन ए की कमी से रात्रि नेत्र अंधता, नाइट ब्लाइंडनेस का रोग, लौह तत्व की कमी से रक्त अल्पता, आयोडीन की कमी से घेघा रोग इत्यादि होते हैं। यह रोग आहार के में विभिन्न आहारीय घटकों के संतुलन रूप में लेने से ही उपचारित होते हैं, क्योंकि यह द्रव्य शरीर में बनाए नहीं जा सकते तथा योग संसाधन ऐसी हालत में कारगर नहीं होते। तो इस प्रकार इसके जो कुछ हमने क्षेत्र जाने।
तो यहीं पर हम इस विषय को समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम जानेंगे अन्य बीमारियों से जुड़े हुए योग चिकित्सा के सिद्धांतों को। तब तक के लिए धन्यवाद और आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए और वीडियोस को यदि आपको अच्छी लगती है तो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. Om Shanti.